अब हम आते हैं कंडिशन और बारेंगेस दिके स्टूंट्स जिस राइट के इन्फिरिंज होने पर जिस राइट के उलंगन होने पर अगर मैं एक बायर की ऐसे से समान को वापस लोटा सकता हूं तो वो शुपीर राइट हो गया वो liar right हो गया और जिस right के harm होने पर इन्फिरिंज होने पर बीच होने पर मैं समान को वापस नहीं दोटा सकता वो थोड़ा सा inferior right हो तो जो सुबीर राइड वो है कंडिशन और उससे छोटा राइड जो है वो है वारंटी ये बाद क्लियर होई इस्वेट्स तो कंडिशन्स क्या है कंडिशन्स वो रूल्स है जो इसेंचल है से लोग उट सेक्स में क्या है और वारंटी इस क्या है तो स्टुएंट्स कंडिशन्स वो हर्डल्स है जो पूरी करनी जरूरी है वो स्ट्यूपूलियेशन है जो कंप्लीट करनी जरूरी है यानि अगर conditions जो sale goods act में दीवी हैं total कितनी conditions है total seven conditions है अगर वो seven conditions जो sale goods act में दीवी है अगर वो पूरी नहीं करी किसी भी seller ने तो buyer को अपना खरीदावा goods वापस करने का right है लेकिन जो warranty है जो sale goods act में दीवी है लगभग चार तो वो warranties जो है अगर किसी seller ने पूरी नहीं करी तो buyer goods को वापस नहीं कर सकता लेकिन वो goods के लिए damages मांग सकता है तो यानि condition और warranty में सबसे पहले तो मुझे difference वालूम होना चाहिए तो आईए पहले difference ही वालूम करते है condition और warranties में तो conditions क्या जो पहला है तो condition क्या है it is a stipulation stipulation का मतलब क्या होता है तो इस रोग थाम क्या है it is a stipulation इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है ये इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है ये इसेंशल और सुने वारंटी क्या है it is a stipulation which is essential की जो जो आप देखो मैं क्या लगने जा रहा हूं कॉलेटर या है कॉलेटर तूदा में परपस ऑफ कॉंट्रेंट अभी हम थोड़ी देर तक इसी पर बात करेंगे तो सुएंट्स यानि कंडिशन का फुल्फिल्मिट होना essential है और कंडिशन पूरी नहीं हुए तो बायर कहेगा कि मुझे मेरा समान वापस करना है और से लोग उट सेट कहेगा ठीक है आप वापस कर सकते हैं और फिस सेलर को उसका पैसा वापस लोटाना पड़ेगा लेकिन वारंटी जो हैं हेल्फुल है कोलेटर बोले तो हेल्फुल सहायत यह बात क्लियर होगे स्थेट्स अब चनंदीशन कौनखा इह होती है और वारंटी स्कौन खोने होती है देखेंट्स सुलंड कंडिशन जो होती है वह लोग हो सकते है कम flu मेन और अपकरन दिसाड नहीं करें तो से हम बोलते हैं इंप्लाइट cirड क्या क्यते हैं jij is ओर जो इसे बार ऐसे सब्सक्राइब उसे सब्देस्ट कर लेता हूं रिखकर या बोलकर या से दीड़ेवेंट गृत अधर। तो वह सुडेनट्स वह कंधिशन कोन से हो जाएंगी वह इसका मतलब यह है फोड़ा सा यहां पर ध्यामने की जो कंडिशन है वो दो तरह की की हो गई जो केमरमें टीम है वह उन से बात कह रहा हूं की थोड़ा सा ना font size को देखा करें की font size पूरा आ रहा है नहीं आ रहा है इक दो स्टुट्स की कम्लेंट आए थे कि सर स्टुट्स पर आपका font size पूरे नहीं देख पाते हैं दूर से शूट करते हैं तो कंडिशन तो कंडिशन स्टुट्स दो तरह की होती है एक इंपलाइड जो पूरा कर लेते हैं अब स्टुट्स बात यह है कि क्या जो इंपलाइड कंडिशन है उनको कम या जादा किया जा सकता है स्टुट्स सेवन कंडिशन दे रखे हैं अगर मैं उसे छे कर लो पांच कर लो यानि बोल कर उन चीजों को मिटा दिया हमने तो वो वो एक्सप्रेस को गए इन्हें एक्सप्रेस को बिला हमने उन्हें इन्हें डिलीट कर दिया तो हम उसे एड़ भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं मिल जुलकर पर अगर हमने उन्हें कम या ज्यादा नहीं बनाया है तो जो एविलेबल है ते लोगोट सेक्ट में वो कायम रहेंगी यह बात क्लियर होगा इस्टूइंट्स गरेक्ट है ठीक तो मैं दोबारे से पूछ रहा हूँ कंडिशन क्या है कंडिशन को पूरा करना एसेंशल है पूरा करना एसेंशल नहीं है समझ में आ गया है दोनों में बेसिक दिफरेंस वारंटीज क्या है वारंटीज भी दो तरिके की होती है इस्टूइंट्स अगर मैं आप से बात करूँ तो वारंटीज भी इंप्लाइट और एक्सप्रेस हो सकती है जो से लोग डिसक्ट में बारंटीज गिवन लिखी भी है वो इंप्लाइट हो गई और जो मैंवर आप मिलकर एक्स्ट्रा तैय कर लें वो एक्सप्रेस हो गई यह बात क्लियर हो हूग यह स्टॆइट्स आप सबको क्लियर है ठीक तो इसका मतलब यह हैす्टूइंट्स कि कंडिशन और वारंटी में कुछ बीं Woran डिक्स नहीं है सिर्फ इतेना डिक्रां स्वर्शल है कि यह इस्टेंशल है और यह इसेंचल नहीं है इस पर समान वापस किया जा सकता है और इस पर समान वापस नहीं किया जा सकता है क्लियर है स्टुडेंट्स ठीक क्या कंडिशन को मैं वारंटी बना सकता हूं पता ही क्या कंडिशन को वारंटी बना सकता हूं हाँ मेरे को कंडिशन के कौर्डिंग अगर condition में कोई breach हो जाता है तो मैं वो गुट्स को वापस कर सकता हूँ पर फिर भी मैंने गुट्स को वापस नहीं करा फिर भी तो इसका मतलब है मैंने condition को क्या माल लिया? warranty यानि इसका मतलब है condition क्या क्या right देता है right under conditions क्या क्या है एक buyer के पास उसके बास है goods को वापस करने का goods को वापस करने का पर अगर वो इस right को sacrifice कर देता है तो ऐसी हलत में उसने condition को क्या माल लिया students warranty तो paper में question आएगा CPT में paper में question आता है CS में भी आता है कि क्या condition को warranty मान सकते है तो answer है yes कि अगर buyer अपने right को use ना करे जो condition उसे देता है तो it means buyer has treated condition like a warranty अब students यादा क्या warranty को condition बनाए जा सकता है तो इसका जवाब है नहीं क्योंकि warranty में goods तो वापस किया ही नहीं जा सकता तो इसलिए warranty कभी भी condition नहीं बन पाया ठीक है तो यानी condition can be treated like a warranty और warranty it can't be treated as condition ये बात सवज में आ गया आप लोगों को ठीक है अग ये बायर can return the goods और यहां पर अगर breach होता है तो बायर can claim only for damages इसका वालब अगर बायर ने goods को वापस नहीं करा और वो damages मांगता है तो इसने condition को क्या बना दिया warranty बना दिया condition को क्या बना दिया warranty ये बेसिक डिफरेंस है condition और वारंटी में जो आप हमेशा याद रखना है इसके बाद जो मैं आऊंगा इसके बाद जब मैं आऊंगा तो मैं आपको आपको implied conditions पढ़ाऊगा कौन कौन से implied condition है आपको express condition मैंने बता ज़िए express condition किसी भी बुक में नहीं लिखी है express condition का मतलब जो बायर और seller मिलकर तै कर ले यानि अगर मैं एक बायर हूँ और मैंने कोई शर्थ तै कर ली कि अगर भाई ये शर्थ पूरी नहीं वी तो मैं माल को वापस कर दूँगा और तुम्हें माल को वापस लेना पड़ेगा और seller ने अपनी जो है acceptance दे दी है कि हाँ ठीक है मैं इसको वापस ले लूँगा तो इसका मेरे और उसके बीच में जो तै हुआ है वो केस का हुआ condition तै हुआ है पर अगर seller कहता है नहीं जी माल वापस ने लूँगा मैं लेकिन मैं आपके damages दे दूँगा तो इसका मतलब यह है कि वो चीज जो मैंने और उसने मिलकर decide करी वो warranty हो गई तो अगर बायर और seller मिलकर किसी condition पर किसी चीज को मिलकर तै करते हैं कि माल वापस कर सकते हैं तो इसके लोग उन्होंने बात करी condition की पर अगर seller कहता है कि नहीं मैं माल वापस ने करूँगा मैं damages दे देने लिए दियार हूँ तो इसके लोग उन्हों बात कर रहे हैं वारंटी की बहुत simple difference है बहुत अराम से आप उसे recognize कर सकते हैं ठीक है अभी आप इसे copy कर लीजिए copy करने के बाद फिर मैं types of conditions पर आऊंगा implied conditions पर आऊंगा ठीक है ओके और जी गुरुजी अरा हमारी है दिखे students मैंने आप ये condition पहले से advance में लिखती है सिर्फ इसलिए की थोड़ा सा time को बचाया जा सके लेकिन मैं इसको आराम से explain करूँगा आप लोगों को ठीक है आप लोग भी ध्यान रखेगा तो ये साथ conditions है जो by default sale of goods sect provide करता है हर buyer को श्वाइर को पूछने की जुरूत रही है कि क्या seller कमा रीक है condition as to title कि seller माली है तभी वोगेश रहा है seller माली है तभी वो बेच रहा है तो कुछ नहीं उतनी है कि क्या आप इसके माली है वो ऊल्रड़ी ये मानेगा हर buyer कि जो seller बेज रहा है वो मालिक होगा, इसलिए वो मुझे बेज रहा है, इसे केते है इंद टार्टेल की कंडिशन, अब हम मैं दोबारा इस पह राऊए। Sell by description Sell by description का मतलब है कि जो description में लिखावा है वही होना चाहिए यहरी अगर कार्टून पे लिखावा है television set तो अंदर TV होना चाहिए VCR नहीं होना चाहिए अगर किसी बल्ब के box पर लिखावा है CFL 20 Watt तो वो 20 Watt कही होना चाहिए वो 20 वाट से कम या जादा का नहीं होना चाहिए इसे कहते हैं sale by description sale by sample का मतलब है कि अगर मैंने कोई seller को कोई sample दिखाया है तो जोब वो मुझे goods देगा तो उसी sample के according होना चाहिए condition as to quality or fitness कि जो भी goods मैं purchase कर रहा हूँ उसमें quality होनी चाहिए क्या होनी चाहिए commercially वो sellable हो commercially वो sellable हो मैं सब पर बारी-बारी से आऊँगा condition as to mercantability mercantability का मतलब जो मैंने buy करा है मैं उसे उसी value पर sale कर सकूँ उसकी full value मुझे मिल सके इसे कहते हैं mercantability condition impact by custom अगर कोई custom मेरे को बोलता है कि इस तरीके से उसको मिलना चाहिए था मेरे seller से तो वो according to condition custom के apply हो आते है जो different regions में different product में different market में जो भी custom apply होता है और जो eatables होते है खाने मली चीजे होती है definitely वो अच्छी होनी चाहिए positive होनी चाहिए healthy होनी चाहिए hazardous मे होनी चाहिए उसमें कोई poisonous जैसा चीज नहीं होनी चीज उसे कहता है wholesomeness ये इटेबल गूट्स के लिए आता है ठीक है students तो ये साटो कंडिशन किसी भी बायर को किसी भी seller से पुछनी जरूत नहीं है यह आप किसी रेस्टुन में गए और डोसा खा रहे हैं तो आप सु पुछनी जरूत नहीं है किस डोसा के खाने से में बिमार तो नहीं हो जाओगा आप यह माल लिजेगे कि जो डोसा है वो अच्छी क्वालिटी का होगा पर अगर आपने वो डोसा मालीज अपने घर पर मंगाया है अब अधला डोसा में कुछ ऐसी क्वालिटी इस डाउन थी कि वो खाने लायक नहीं है तो आप इस बेस पर ही माल लेंगे कि कंडिशन इंप्लाइट ब्रीच हो गई है आप इस बेस पर उस डोसा को वापस कर सकते है अरशन को मैं चुछ पारद अब क cidade इस बाता के लिए अधा कि नहीं होता है अग्रिमेंट का मतलब यहाँ पर कांटरेक्से को बन गया किसी future debt के लिए बन गया है इस लिए हम उसे agreement तो चाहिका है पर वो pure contract है तो students यह माना जाता है condition as to title में कि अगर वो contract of sale है तो seller उसका मालिक है और अगर वो agreement to sale है तो यह माना जाएगा कि अगर seller आज मालिक नहीं है तो जो future date है जिस date पर हमने buyer और seller ने delivery के लिए सोचा है उस दिन वो goods कब वो मालिक बन जाएगा कौन seller और फिर वो seller जब मालिक बन जाएगा तो वो buyer को भी मालिक बना देगा तो बार से बता रहा हूँ त्यान से सुन लिजिए condition as to title में अगर contract contract of sale का है तो यह pre-asumed है कि seller is the honor लेकिन अगर contract agreement to sale का है तो जो date of delivery है उस date पर seller honor बन जाएगा यह suppose किया जाता है यह suppose कोन कर रहा है बायार ने कर रहा है यह seller suppose कर रहा है कि आप चिंता मत कीजिए उस दिन तक मेरे पास माल आ जाएगा और मैं आपको माल दे दूगा यह उस दिन तक मैं माल खरीद लूँगा और आपको माल दे दूगा यह उस दिन तक मैं माल को manufacturing कर लूँगा और आपको माल supply कर दूगा तो यह उसकी तरफ से assurance है अगर इस रूल में कोई breach होता है तो यह condition में breach माना जाएगा और buyer goods को वापस कर सकता है सब्सक्राइब आप सब को clear हो गया sale by description sale by description में students जब कई बार goods बेचा जाता है तो उस पे कई बार उसका description लिखावा होता है जैसे किसी पर लिखावा है कि यह goods जो है made in India made in China तो at least वो made in China होना चाहिए यह नहीं कि made in India है पर उस पे stem made in China की लगाती है यह हो गया sale by description यह उसमें लिखावा है कि जैसे एक example अभी दिया था मैंने कि अंदर अगर अगर काटून टीवी का है और मैं टीवी खरिद कर ला रहा हूँ तो definitely उसमें से टीवी निकलना चाहिए अगर उसमें टीवी के जगे पर कोई और electronic item निकल लाता है मानिजे ओवन निकल लाता है तो निकाल रहे थे टीवी और निकल गया ओवन तो इसका मतलब वो sale by description वाला जो clause है उसको breach माना जाएगा और इस बिना पर जो customer है वो goods को वापस कर सकता है Sale by sample Sale by sample Sale by sample का मतलब है कि अगर कोई sample किसी customer के पास है और उसमें seller को show करा है तो seller को वही चीज उससे supply करने पड़ेगा या कई बार क्या होता कि जो sellers होते हैं वो अपना sample customer में बाढ़ देते हैं customer ने उसे पसंद कर लिया customer ने buyer को बोल दिया कि ठीक है आप जो है स्वारी seller को बोल दिया कि आप मेरे को इस goods वापस supply कर दीजिए तो जो sample था supplied goods वही होना चाहिए अब सवाल है कितना 100% 80% 90% कितना तो इसका जवाब एस्टूंट्स bulk of the quantity bulk का मतला बाप यह माल लिजे at least 95% 98% 97% या अबव 92% यानि अगर 10 packet हैं तो at least 9 सी जादा packet उसी sample के होने चाहिए 9 सी जादा packet कि 10 पैकेट भी उसी का होना चाहिए little bit अगर कोई और दूसरे टाइप का उसमें quality mix हो जाती है तो उसके लिए seller responsible नहीं है but bulk of the quantity must be matched with the sample condition as to quality or fitness अगर कोई seller goods बेच रहा है तो there is no warranty of quality there is no condition of quality लेकिन यहाँ पर हमने इसे implied condition मेना दिया तो दोनों में फर्क है silo goods set कहता है कि buyer देखे कि goods उसके लिए बना है या नहीं बना है लेकिन implied condition में यह clause यह कहता है कि जो भी goods बेचा जाएगा उसकी quality होनी चाहिए और वो buyer के लिए fit होना चाहिए अब कई ऐसी चीजे होती है students कई ऐसी चीजे होती है जिसका एक से ज्यादा यूज है जिसका एक से ज्यादा यूज है तो अगर उसका एक से ज्यादा multiple यूज है तो definitely हर buyer को उस multiple यूजने से कोई से एक यूज करना है आप इसे basin के रूप में ले सकते हैं basin को आप कई जगे यूज कर सकते हैं आप इसे कपड़े के रूप में ले सकते हैं कपड़ा कई तरी के से यूज हो सकता है तो जब एक किसी भी एक particular goods के multiple use होते हैं तो multiple use में buyer को कौन सा use करना है ये तो seller को नहीं मालूम ना तो अगर buyer के लिए वो fit नहीं है तो seller responsible नहीं है मैं ये समझा रहा था लेकिन मैं ये अब आगे बात बताने जा रहा हूँ कि अगर buyer ने seller को अपना use define कर दिया और seller कर भरोसा करता है कि जी मुझे ये मुझे इस काम के लिए समान चाहिए और आप मुझे इस कामान को दीजिए और वो totally seller के judgment पर depend करता है तो ये seller की जिम्मेदारी बन जाती है condition of fitness के एक case बताता हूँ मैं एक car होती बोगाती तो एक customer ने एक car शोरूम में जाकर ये कहा कि मुझे एक ऐसी car दे दीजिए जो travel purpose से fit हो और शोरूम ने उसे बोगाती कार बेस डाले बोगाती कार personal purpose से होती है travel purpose से नहीं होती है और ये पाया गया बाद में कि बोगाती कार travel purpose से जो commercial travel purpose से fit नहीं थी तो ये माना गया कि जो customer है उसका जो clause है fitness clause वो complete नहीं होता है उसने seller को अपना purpose define कर दिया था तो ये जिम्मेदारी totally seller के थी कि वो उसके purpose को solve करवाए तो इसलिए seller totally responsible माना गया अब इसके बाद जो आता है वो आता है condition as to mercantability mercantability का मतलब है कि जो goods है commercially sellable क्या हो commercially sellable हो यानि अगर कोई चीज मैं खरीद रहा हूँ मालीजे मैंने milk खरीदा है तो मैं उसे बाहर जाकर milk के रूपे बेच सकता हूँ मालीजे मैंने milk खरीदा और वो आता ही milk फट जाता है तो definitely वो milk के रूपे नहीं बिख पाएगा तो इसका मुला हो commercially sellable नहीं रहा तो ऐसे हरत में mercantability का उसमें clause ब्रीच हो जाता है इस बिना पर मैं goods को वापस कर सकता हूँ तो जो goods हम purchase कर रहे हैं चाहे मैं buyer हूँ या मैं business man हूँ और एक buyer के तरह वो खरीद रहा हूँ तो ऐसी हर अपने commercially क्या होना चाहिए sellable होना चाहिए market में यह पूरी value पर बिख सकते market में total जो value है उस पर बिख सकते तो यह condition has to mercantability हो गए condition implied by custom custom का मतलब मैं आपको पहले बता रखा है रीती रिवाज क्या बता रखा है रीती रिवाज तो जो रीती रिवाज होते हैं वो पूरे करें यानि अगर कोई वेपार है और वेपार में उसका कोई use है कोई uses है जो trade है uses of trade है उस industry में उसको जैसे use किया जाता है अगर खरीदने के बाद उसे वैसा ही use कर पा रहा है बायर तो कस्टम का जो clause है वो पूरा हो गया नहीं तो नहीं जैसे कि मान लिजीए कि किसी सबजी में जो समान है वो जिस तरीके से जिस तरीके से packing करके बेचा जाता है कस्टमर ने बोली लगा दी उसने छुड़वा ली और उसके बाद जब उसे सप्लाई किया गया तो उस तरीके से निकिया गया जैसे उस सबजी मंटी में जैसे packing करके बेचा जाता है तो यह माना जाएगा कि यह कस्टम का ब्रीच हो क्योंकि कस्टमर ने तो यह सोच था कि जैसा ही सबजी मंटी में कस्टम है यह गुड्स मेरे पास उसी तरीके से आएगा तो ऐसी हलत में पर्टिकलरी उस ट्रेड का ब्रीच हो उस ट्रेड में जिस तरीके कस्टम चलता है उसका ब्रीच माना गया और फिर यह माल वापस हो सकता है ठीके नश्रेंट्स तो बेसिकली यह हम एक्ट ऑफ पार्टिस के द्वारा बात कर सकते हैं या आप इसे ऐसा भी माल लीजिए कि मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई कोई गुड्स सेल पर्चेश करते हैं और लंबे समय से पर्चेश करते आ रहे हैं तो नेक्स टाइम में जब उन्होंने एक बार नया कॉंट्रेट करा तो उनके बीच का जो बिहेवेर है जब तक उन्होंने मिलकर तै नहीं करा तब तक वैसे रहना चाहिए जैसे पहला था एक्स और वाई कोई गुड्स को सेल पर्चेश सेल पर्चेश कर रहे हैं जो रेट है पहले से डिसाइड है उन्हों के बीच ले जो क्वांटिटी है वो पहले से डिसाइड है या जो पैकिंग का तरीका है वो पहले से डिसाइड है कुछ भी एक चिस डिसाइड है और वो बदल नहीं रहे है लेकिन seller ने अपनी मर्जी से उसको बदल दिया तो ये ब्रीच बाना जाएगा कस्टम का बायर ये कह सकता है कि आपने मुझसे पूशा नहीं तो आपने इसमें चेंज कैसे कर दिया तो आपके और मेरे बीच का जो कस्टम है वो ब्रीच हो गया तो इसलिए फिलहाल ये पर्टिक्लर गूट्स में आपको वापस कर रहा हूँ तो seller को वो गूट्स वापस करना पढ़ेगा ठीक है students इसके बाद है condition as to wholesomeness wholesomeness मैंने आपको बताया था कि eatable goods के लिए होता है जो भी eatable goods market में हम purchase करते हैं दई हो गया डौक सफ हो गया पनीर हो गया ये सब छीज ओप अप मार्केट से पर्चेश करते हैं दाल हो गई तो ये सब छीजे इन सब में wholesomeness होने चाहिए यानि यह यूस करने लायक होनी कि आ शाहिए máximable condition में ए उननी कि होनी चाहिए है 100 आट Civitas तॉक्सिक नेचर नहीं हो नहीं जाये यानि कोई भी पोईजिनेश नहीं होना चाहिए कोई भी जहरीला कतो इनमें नहीं होना चाहिए कि खाने के बाद आतमीं विमार पढ़ जाए Clear Estuants तो यह सब ही implied conditions ती इसके बद express condition एक बाइर एक seller रिलकर तै कर सकते है सवाल उकता है express condition क्या होती है दिख कि जो कुछ भी मिलकर तै रिलिए हो files express अब ये फहचान करना कि वह condition है what ये बताओ कैसे तै करेंगे बताइए आप पताइए और अगर बायर समान वापस कर सकता है तो इसका मलब उन्होंने condition agree हुए और अगर बायर समान वापस नहीं कर सकता है तो इसका मलब वो किस बात पर agree थे वारंटी पर ठीक है students तो मैंने आपको implied condition खतम कर ली है अब इसके बाद में implied warranties पर आ रहा हूं आप इसे copy कर लीजिए और फिर इसके बाद हम फिर आगे चलेए अगर दियो तुमें नहीं यहां इस गली मोहले में implied conditions बताने के बाद आप लोगों को अब जो हम बताने जा रहे हैं वो बताने जा रहे हैं implied warranties के बारे में यह implied warranties हैं किसी भी buyer को किसी भी seller से पूछने की जुरूद नहीं है यह हर seller को अपना movable goods बेचते समय मालूम होना चाहिए और हर buyer को यह मालूम होता है कि मेरे को यह warranties मिलेंगे इन warranties के breach होने पर buyer को राइट नहीं है goods को वापस करने का लेकिन वो जितने का उसे loss हो जाए उस loss को वो as a damages claim कर सकता है seller से और by law वो claim वापस मांग सकता है ले सकता है तो पहली warranty है warranty of quiet possession उस goods को शान्ती पूर्वक इस्तमाल करने का देखा यानि कि आपने खरीदी cycle आपने क्या खरीदी cycle और cycle की जो seat थी उसमें कील निकली भी थी और उसने आपकी paint फाड़ दी तो यह quiet position नहीं माने जाएगी या आपने कोई आपने कोई leather garments खरीदा ठीक है ना और वो आपको suit नहीं कर रहा है हाला कि seller ने आपको बता दिया था कि भाई देखिए इसे पहले ऐसे test कर लेजेगा तो quiet position नहीं है तो cycle वाला example बताया मैंने आपको तो ऐसी हलत में quiet position नहीं होने एक आरण जितने का आपको loss हो गया वो loss आप किस से ले सकते हैं seller से ले सकते हैं या आपने कोई मान लीजे कोई car या motorcycle खरीदी और मान लीजे उसका कोई part बार बार शोर मचाता है तो आप उसे quietly उसे use नहीं कर पा रहे हैं disturb कर रहा हो आपको बार बार आप जाकर उसकी repair करवाते हैं या manufacture सी repair करवाते हैं ऐसी हलत में चुकि वो नया product था और आपने खरीदते ही इस बात को seller को बताया तो आपको जो losses होए उस समय वो आप उससे claim कर सकते हैं नेक्स है warranty of freedom from encumbrances encumbrances का मतला होता है charge क्या मतला होता है charge मालीजी आपने कोई कार खरीदी और मालीजी आपने second hand car खरीदी है जब आप कार खरीदी का अपने घर में रख लिया तो कार खरीदने के बाद आपकी घर पर चलान आ गया traffic police के निया किसी parking की आपके पास Lip आ गई और यह चलान उस समय के ते जब पित्छले भायर के पास पिछले भायर के पास यह कार्ड ढ़ा करती थी या यह parking की ज़ुआ परकिंग के ज़ुआ पिसले भायर के पास पास गणे ती कानूनन आपको पैसा मालनी जे वो देना पड़ गया तो यानि इसका मला जो तीज आपको बेची गई वो उसमें चार्ज था और आपको चाहिए था फ्रीडम फ्रॉम एनी चार्ज तो ऐसे आदर में जो पैसा आपने उसके लिए पेमेंट किया आप वारंटी के एकॉर्डिंग आप ये पैसा आप पिछले बायर से ले सकते हैं यानि आपके लिए जो सैलर है जिससे आपने खरीदा है लेकिन इस मिना पर आप गुड्स को वापस नहीं कर सकते इसके बाद वारंटी एस टू क्वालिटी ओ फिटनेस भाई यूजिस अप ट्रीड जो ट्रीड है उसके एकॉर्डिंग अगर गुड्स में कोई भी चीज खराब हो जाए और सैलर उसके क्लेम देता हो तो वो वारंटी में आ गया और अगर उस ट्रीड में अगर कोई गुड्स खराब हो जाए और सैलर गुड्स को वापस ले लेता हो तो यही वारंटी कंडिशन बन जाती यानि यह एकॉर्डिंट तू कस्टम हो गया स्टूएंट्स यानि अगर ट्रीड उस चीज के बिना पर माल को वापस करने का राइट सभी सेलर्स को माल जी गुड्स बेच रहा हो और उसमें कुछ भी dangerous nature है तो अगर उसमें कोई dangerous nature है तो seller की जिम्मेदारी है कि वो buyer को बताए इससर इसमें ये dangerous nature है आपने इसको ऐसे use कीजिएगा जैसे की जैसे की आप बहुत सी दवाईयां लेकर आते कुछ दवाईयां ऐसी होती है जो separately बच्चों की reach से बच्चों की पहुंच से दूर रहनी चाहिए तो उन दवाईयों पर specifically लिखावा होता है तो seller ने आपको लिखकर बता दिया कि भी बच्चों की पहुंच से दूर रखे नमबर एक नमबर दो कुछ चीजी ऐसी होती है जो external तो यूज कर सकते हो आप internal यूज नहीं कर सकते मैं लगाने की है खाने की नहीं तो उन दवाईयों पर लिखावा होता है use is for only external purpose तो यहनी उसमें dangerous nature था कि आप फा नहीं सकते हैं आप सिर लगा लिजिए तो dangerous nature उसका पहले से seller ने बता दिया इस तरह से कई goods ऐसी होती है जिसको आप handle करते हैं तो वहाँ पे arrow अगरा के निशान होते हैं कि आप इसे ऐसे पकड़िएगा ऐसे मत पकड़िएगा लिटाईएगा नहीं तो वो उसका एक ट्रगा का dangerous nature है तो अगर उसने नहीं लिखा है और आपने पाईजान से उसे पकड़ दिया और लुकसान हो गया तो वारंटी क्लॉज हो गया आप उसका ले सकते हैं अगर उसने आपको बता दिया था तो अब आप उससे वो क्लेम नहीं ले सकते तो स्रुइंट्स फिनिश होता है वारंटी सभी को क्लेर हो गया है पोजिशन आपको भी तो कंडिशन्स साथ पढ़ी हमने वारंटी हमने चार पढ़ी अब इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है एक्सक्लूजन ने इनक्लूजन आफ कंडिशन और वारंटी यानि कंडिशन वारंटी में कोई आईटम एड़ किया जा सकता है या कोई आईटम निकाला जा सकता है तो जवाब है येस पेपल में अगर कुशन आएगा तो आपने क्या बोलना है? येस बोलना है क्यों बोलना है? मैं आपको बताया कि expressly हम इस चीज को पूरा कर सकते हैं हम उसको कम या ज़्यादा बना सकते हैं अब इस टॉपिक में condition and warranty discuss करने के बाद क्या बच जाता है आपको ये मालूम होना चाहिए तो इस टॉपिक में condition of warranty को के बाद जो बचता है वो है let the buyer behavior kevet ambitator rules rule of kevet ambitator तो अब मैं वही पढ़ाने जा रहा हूँ rule of kevet ambitator ठीक है students तो आपको अपी कर लिए उसके बाद बचाते हैं आपको आपको बचाते हैं